शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN news को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। नमस्कार, INBCN news की स्पेशल रिपोर्ट में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। महाराष्ट्र सरकार द्वारा संपूर्ण महाराष्ट्र पर अस्पताल संबंध में मरीजों की देखभाल और सुविधा के लिए the Bombay nursing home registration act नियम बनाया गया, जिसके आधार पर सभी अस्पताल नियमों के आधार रजिस्ट्रेशन और नवीनीकरण प्रक्रिया होती है। लेकिन शहर के कई ऐसे डॉक्टर्स हैं जिनका the Bombay nursing home registration act नियम के तहत रजिस्ट्रेशन corona कार्यकाल के पहले नहीं हुआ था, फिर भी अस्पताल में धड़ल्ले से मरीजों का इलाज जारी था।
भारत एक ऐसा देश है जिस देश की आबादी तकरीबन 135 करोड़ है, तो वही राज्य के nagpur जिले की जनसंख्या 46 लाख है। देश में हो या राज्य में या शहर में हुए कोई भी व्यक्ति किसी न किसी बीमारी से त्रस्त, cancer, kidney, orthopaedic, gynaec, skin, hair, sickle cell, आँख, गला, नाक आदि बीमारियों के मरीज शहर के अलग-अलग अस्पताल में अपना इलाज करवा रहे हैं। शहर भर में हुए बीमारी के पढ़े लिखे डॉक्टर की तादाद भी बड़ी संख्या में है। शहर में सैकड़ों से ज्यादा डॉक्टर्स मरीजों का इलाज करवा रहे हैं। शहर भर में छोटे बड़े अस्पतालों की संख्या बेशुमार है। हर डॉक्टर्स को the Bombay nursing home registration act के तहत रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी होता है। यदि रजिस्ट्रेशन नहीं होगा तो डॉक्टर्स लाख चाहे, लेकिन वो किसी भी मरीज का बिना परमिशन रजिस्ट्रेशन किए कतई इलाज नहीं कर सकते। लेकिन अफसोस कि आज भी शहर के कई ऐसे डॉक्टर्स हैं जिन्होंने the Bombay nursing home registration act का पालन नहीं किया है, लेकिन मरीजों का इलाज जरूर किया है, जिसमें मरीजों की मौतें भी इलाज के दौरान हुई है। ऐसा ही एक आरोप शहर के अधिवक्ता आकाश सपेलकर इन्होंने उत्तर nagpur स्थित डॉक्टर शंकर खोब्रागडे इन पर लगाया है। आकाश सपेलकर इन्होंने INBCN संवाददाता संजय मीरे इन्हें जानकारी देते हुए ये बताया कि डॉक्टर शंकर खोब्रागडे इन्होंने अप्रैल 2019 से लेकर फरवरी 2020 तक यानी 10 माह तक the Bombay nursing home registration किए बिना डॉक्टर खोब्रागडे ने अस्पताल में मरीजों का इलाज करवाया, जिससे 6 मरीजों की मौतें हुई। अगर देखा जाए तो यह बहुत बड़ा कानूनी अपराध है। अधिवक्ता आकाश सपेलकर द्वारा लगाए गए आरोपों में कितना तथ्य है या नहीं, ये जानने के लिए हमारे संवाददाता संजय मेरे इन्होंने डॉक्टर शंकर खोब्रागडे अस्पताल की ओर रुख किया। खोब्रागडे अस्पताल जाकर डॉक्टर शंकर खोब्रागडे इनसे बातचीत की। बातचीत के दौरान डॉक्टर शंकर खोब्रागडे इन्होंने जानकारी दी, सभी लगाए गए आरोपों को बेबुनियाद बताया।
आए दिन corona संक्रमण में काफ़ी इजाफा हुआ है और लगातार corona के संक्रमित आंकड़े ये काफ़ी चिंता का विषय बना हुआ है। ऐसे में किस तरह से प्रिकॉशन लेना चाहिए, इस बात को लेकर भी आज हम शहर के एक ऐसे डॉक्टर शंकर खोब्रागडे जी इनके पास आए हुए उनसे जानना चाहेंगे और भी कुछ विषयों पे उनसे भी बात करेंगे। खोब्रागडे साहब, ये बताएं कि जिस तरह से आज corona का जो एक संक्रमितों का आंकड़ा बढ़ा है, मौतों का आंकड़ा बढ़ा है, क्या लगता है आपको किस प्रकार की प्रिकॉशन लेना चाहिए?
अ, सबसे पहले तो आपका अभिनंदन INBCN चैनल पे संजय मीरे साहब का कि आपने इतने corona पीरियड में भी आप यहाँ पर आए और हमारी मुलाकात लेने की आपने तस्दी ली, तो इसके लिए मैं सबसे पहले आपका शुक्रगुजार और धन्यवाद देना चाहता हूँ। नंबर टू, आपने जो पूछा कि corona का प्रादुर्भाव बढ़ रहा है, उसके लिए हम लोग, अ, जिम्मेदार है खुद होके कि जैसे हांगकांग वगैरह जो जगह है वहाँ पे शुरू से उन लोगों ने मास्क पहनना शुरू किया है। जापान जो कंट्री है उन्होंने भी मास्क पहनना शुरू किया है। और वो मास्क हमारे यहाँ कैसे पहनते लोग, मास्क तो पहन लेते लेकिन नाक ओपन रखते हैं, सिर्फ माउथ बंद रखते हैं, और मेन corona की जो एंट्री है वो जाती है नाक में से। और इसलिए, और दूसरा जो, अ, आपने पूछा कि उसको प्रिवेंट कैसा, क्या प्रतिबंधक क्या किया जाए, तो मैं हमेशा बताता हूँ कि prevention is better than cure. और उसके लिए प्रिवेंशन इज़, जैसे हम लोग फिजिशियन हूँ मैं, I am physician, M D medicine, अभी मेरी चालीस साल की प्रैक्टिस है, उत्तर nagpur में काफ़ी सेवा दिया हूँ मैंने और काफ़ी corona पेशेंट के डायग्नोसिस भी किए, भेजे भी हमने। उसमें मेरा अन-, ऐसा अनुभव है कि जो लोगों को मैंने मार्च में हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन नाम की टैबलेट दिया था, चार सौ मिलीग्राम हर हफ्ते में लोग खाते थे, और मैंने खुद होके भी खाया हूँ, हमारे फैमिली के लोगों को खिलाया हूँ, और हमारे हॉस्पिटल में जितने भी स्टाफ है, वर्कर्स है, सबको मेरे निगरानी में संडे के दिन एक एक टैबलेट जो चार सौ मिलीग्राम की आती है वो आठ हफ्ते मैंने खिला चुका हूँ। और हमारे जितने भी फ्रेंड्स हैं, जो दोस्त हैं, जो हमारे, अ, जितने भी पेशेंट्स हैं मेरे, जो उनको मैंने हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन नाम की गोली खिलाया हो। और मेरा अनुभव ऐसा है कि मेरे कम से कम सौ पेशेंट ने खाया अभी तक, उसमें से एक को भी corona संक्रमण हुआ नहीं है, और हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन ना रिएक्शन भी है ना किसी को प्रॉब्लम हुआ है। तो समाज के लिए एज ए फिजिशियन मैं ये संदेश देना चाहता हूँ कि हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन नाम की टैबलेट अभी भी आप खा सकते हो, चार सौ मिलीग्राम एक सुबह एक शाम, और दूसरे हफ्ते से चार सौ मिलीग्राम वन से डे, ऐसे आठ हफ्ते खा लिए। दूसरा है जिंक टैबलेट, पैंतालीस मिलीग्राम जिंक की टैबलेट का सेवन करना अनिवार्य है। जिंक क्या करता है, हमारे बॉडी में अंदर जाने के बाद corona को अंदर आने नहीं देता है और अपनी जगह ऑक्यूपाई कर लेता है, पहले वो सीट पे बैठ जाता है, इसलिए corona के जो वायरस है उसका संक्रमण होता नहीं, उसका रिप्लिकेशन होता नहीं और अपनी इम्यूनिटी बढ़ती है। थर्ड है विटामिन सी की टैबलेट पाँच सौ मिलीग्राम दिन में दो बार लेना चाहिए। विटामिन डी टैबलेट एक हज़ार इंटरनेशनल यूनिट दिन में एक बार लेना चाहिए। और अजिथ्राल टैबलेट जो है azithromycin, that is five hundred milligram once a day for five days भी लिया आपने तो आपका corona से पचासी टू नब्बे परसेंट प्रोटेक्शन होता है। नंबर टू, सामाजिक में सोशल डिस्टेंसिंग बहुत ज़रूरी है, फिजिकल डिस्टेंसिंग बहुत ज़रूरी है। और थर्ड है अपने जो सैनिटाइज़र से हाथ वॉश करना चाहिए हमेशा। और फोर्थ है एक मास्क, दो मास्क, तीन मास्क। मैं मेरे पेशेंट देखता हूँ तो मेरा पहले एक मास्क रहता है सर्जिकल, उसके बाद में दूसरा मास्क रहता है, तीसरा भी रहता है, चौ चार मास्क मैं पहन के काम करता हूँ। उसके ऊपर एक गॉगल भी रहता है और एक हमारा हेलमेट जो है ये प्रोटेक्शन वाला, और सामने कांच भी है। शायद कोई भी आ गया, खांसते हुए आया, बुखार का मरीज़ आया, तो हम लोग क्या करते हैं उसको डायरेक्ट पहले हिस्ट्री पूछते हैं कि भैया आपको बुखार कितने दिन से है, सर्दी कितने दिन से है, उसका टोटल काउंट कितना है, एक्सरे करवा लेते हैं और उसके बाद में कोविड की टेस्ट करवा लेते हैं। तो सौ में से कम से कम 25-30 पेशेंट मिल मिल सकते हैं, ऐसा मेरा अनुभव है। और ज़्यादा प्रिवेंशन के लिए आपको एक तो घर के बाहर नहीं निकलना चाहिए, और निकलना भी है तो आप यदि मास्क पहन के निकलते हो, single mask is not a protection, इसलिए तीन चार मास्क पहनो, शायद आपको ऑक्सीजन की मात्रा कम भी पड़ी है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उससे आदमी की जान नहीं जाती है। अब अब जैसे लास्ट टाइम जलजला आया था, भूकंप आया था, उस टाइम पे हमने देखे कि ज़मीन के नीचे आठ आठ दिन लोग मिट्टी उनके ऊपर है और आठ दिन के बाद वो आदमी ज़िंदा निकला। मतलब हमारी कैपेसिटी कितनी है। और लोग आज एग्जाम्पल क्या देते हैं, नहीं डॉक्टर साहब हमने मास्क यूज़ किया है तो हमको ऐसा लगता है कि हमारी जान जाने वाली, हमको सफोकेशन होता है, ब्रेथलेसनेस लगता है, सांस लेने में दिक्कत होती है। ऐसा कुछ नहीं होता। अब हम लोग इतने गर्मी में हमारे डॉक्टर्स जो है पीपी किट पहन के काम करते हैं, जब बाहर निकलते हैं वो तो पसीना पसीने से तर हो जाते हैं। और वो जो कोविड वार्ड में काम कर रहे डॉक्टर, वो वो उनको corona नहीं होता और बाहर समाज में घूमने वाले के लोगों को corona होता है। तो इससे आप क्या अनुमान निकाल सकते हैं? आप अनुमान निकाल सकते हैं कि आपके जो एंट्री पॉइंट है नोज़ और थ्रोट, ये दो एंट्री पॉइंट है, आपने एंट्री पॉइंट ही बंद कर दिए तो corona की मजाल नहीं है आपके बॉडी में एंट्री करे करके। और जो डॉक्टरों का सलाह है बेसिकली, और कोई भी पेशेंट को बुखार आता है तो उसने पहला समझना चाहिए कि मेरे को corona का प्रादुर्भाव हो चुका है अंदर में, भला ही उसको आठ दिन के बाद निमोनिया हो सकता है। बहुत लोग आर्ग्यूमेंट करते हैं हमारे साथ में कि डॉक्टर साहब मैं तो ये प्रिकॉशन लेता हूँ, मैं तो ऐसा करता हूँ, मैं तो घर के बाहर नहीं निकलता हूँ। वैसा नहीं होता है। कभी भी अननोइंगली हमारे घर में कोई काम करने वाले गए, मिलने वाले आ गए, हो सकता है वो कैरियर हो, उसके बॉडी में एंटीबॉडीज बन गई हो, लेकिन आप उतने लकी नहीं रह सकते। अब डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, हार्ट डिसीज़ है, तो ऐसे पेशेंट को आपको prevention is better than cure, यही मेरा संदेश रहेगा। और मैं सबके अच्छे और निरोगी आयु की कल ये करता हूँ, शुभकामना करते हुए मेरे दो शब्द समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।
तो डॉक्टर साहब ने जिस प्रकार से दर्शकों को बताया कि prevention is better than cure, यदि हम किसी रोग को पनपने से पहले अगर उसका सही इलाज करें तो corona क्या और भी कोई महामारी हमें छू नहीं सकती और हमारा जीवन अच्छा हो सकता है। बशर्ते खोब्रागडे साहब ने जैसे बताया कि जो कुछ दवाई जो बताई है उसको पूरी शिद्दत से, प्रामाणिकता से लेना होगा और हमारा जीवन संवर्धन करना होगा। डॉक्टर साहब, ये तो ये बात रही, लेकिन दूसरी बात मैं दर्शक मैं आपको बता दूं कि डॉक्टर शंकर खोब्रागडे साहब के चैम्बर में इस समय में INBCN की टीम है और डॉक्टर साहब जो है Sickle cell research institute of India के सेक्रेटरी है, एमडी है और सर का काफ़ी अच्छा कामकाज भी है और पिछले कई वर्षों से सर प्रैक्टिस भी अच्छे से कर रहे हैं, काफ़ी अच्छे पेशेंट अब तक उन्होंने देख चुके हैं। सर एक सवाल ये था कि एक एक अप्रैल 2019 से लेके 12 फरवरी 2020 तक के जो एक जो रजिस्ट्रेशन जो चाहिए था the Bombay home
Bombay nursing home act.
Bombay nursing home act के तहत आपने रजिस्ट्रेशन नहीं लिया और इस बीच आपने कई पेशेंट को चेक किया, उनका इलाज किया, ऐसे में छः लोगों की मृत्यु भी हुई थी। तो सवाल यह है कि बिना रजिस्ट्रेशन के आप दवाखाने में कैसी ट्रीटमेंट किए, क्या ये गुनाह नहीं है क्या?
अच्छा, ये बहुत अच्छा सवाल पूछा आपने, क्योंकि कैसा है कि हमको अभी मैंने ये हॉस्पिटल चालू किया 1994 में, 14 अप्रैल 1994 में हॉस्पिटल शुरू किया और अभी है 2020। हमको हर साल कारपोरेशन का सैंक्शन मिलता है और बीच में क्या हुआ कि फायर का जो सर्टिफिकेट लगता है तो फायर वालों ने सर्टिफिकेट देने में थोड़ा सा विलंब किया है। उन्होंने हमको ये भी दिया है, लेटर भी दिया कारपोरेशन को, हमको फिटिंग करने के लिए थोड़ा टाइम लगेगा। तो सब nagpur के जितने भी नर्सिंग होम है सबका जो है वो टेम्पररी उन्होंने दिया था। तो टेम्पररी हमारे पास जो है कि पूरा परमानेंट मिलने तक आप टेम्पररी में काम कर सकते हो, ऐसे कारपोरेशन की हमको परमिशन है, उसका पूरा लिखित है हमारे पास में।
उसका पूरा लिखित है।
लेकिन कुछ कुछ जो असामाजिक तत्व है, जो ब्लैकमेल करना चाहते हैं, डॉक्टर लोगों से पैसा निकालना चाहते हैं, वो क्या करते हैं, एक ठराविक आदमी को पकड़ लेते हैं और डरा धमका के उनसे कुछ दस हज़ार, बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार कुछ मिलते हैं क्या कि डॉक्टर लोग तो पैसे कमा रहे हैं, थोड़ा सा हमको प्रेशर डालो तो आपको पैसे मिल जाएंगे। लेकिन ये इंडियन मेडिकल एसोसिएशन हमारी जो संस्था है, इनके सभी के पास हमारी कमिश्नर साहब से भी बात होते रहती है और सब सबको रजिस्ट्रेशन उन्होंने 2022 तक दिया है अभी। तो रजिस्ट्रेशन इज सबके साथ में है और विदाउट रजिस्ट्रेशन मैं तो काम ही नहीं कर सकता।
नहीं, लेकिन आपने पिछले जो दस महीने में जो जो कार्य गया, लेकिन टेम्पर टेम्पररी में आप इतना कामकाज कैसे कर सकते हो?
वो सब हमारे पास है, सब सब है हमारे पास में, सब डॉक्यूमेंट है, सब काम कर सकते हैं। जैसा रात को पेश आपके इमरजेंसी है, आपने अपने पिताजी को लाया इमरजेंसी के लिए, तो मेरे को तो उसको हार्ट अटैक देखना ही पड़ेगा।
नहीं, वो एक अलग बात हो जाती, लेकिन जहाँ
और जैसे आपको बताता हूँ कि टेम्पररी मतलब कैसा रहता है कि आपका प्रोसेस चालू है वहाँ पे, लेकिन सभी nagpur के जितने भी नर्सिंग होम है, nagpur में, उत्तर nagpur में नहीं, पूरे nagpur में जो नर्सिंग होम है, ये पूरा हाईकोर्ट तक मामला गया था और हाईकोर्ट ने और कारपोरेशन ने परमिशन दिया है कि आप डॉक्टर अपनी सेवा चालू रखिए और उन्होंने 2022 तक सबको रजिस्ट्रेशन दिए। तो ये जो ये ऐसे लोग हैं, असामाजिक तत्व मैं बोलूँगा कि ये लोगों को तकलीफ देने के लिए ही ये करते रहते हैं और इनका एक ही उद्देश्य होता है कि डॉक्टर लोगों से पैसे कैसा निकालना। कोई
नहीं, खोबरा खोब्रागडे साहब ये तो आपकी बात होगी, लेकिन उस कालावधि में जो छः लोगों की जो मौतें हो गई तो वो वो, वो एक आपके ऊपर में एलिगेशंस है।
वो मौत नहीं है वो, नहीं नहीं, ये तो देखो आप एलिगेशन किसके ऊपर भी कर सकते हो। एलिगेशन करने के लिए आपको क्या लगता है, जैसे कोई आप किसके भी ऊपर एलिगेशन लगा सकते हैं, लेकिन वो मामला इनको पता ही नहीं रहता कि डॉक्टर लोग विदाउट रजिस्ट्रेशन काम नहीं कर सकते और मैंने कभी किया भी नहीं है। मेरे पास रजिस्ट्रेशन है और इनका जो भी एलिगेशन है वो फॉल्स है, मैं उसको डिनाई करता हूँ, खारिज करता हूँ। ये मेरा स्टेटमेंट आप ले लीजिए।
तो डॉक्टर शंकर खोब्रागड़े, इन्होंने बखूबी बेबाकी के साथ बात करते हुए उनके ऊपर लगे तमाम आरोप को उन्होंने सिरे से खारिज किया है। लेकिन मनपा प्रशासन के ऊपर में, स्वास्थ्य विभाग के ऊपर में एक सवाल और भी उठता है कि टेम्परवारी जो कामकाज होता है उसमें परमानेंट बाकी के कामकाज कैसे किए जाते हैं और मरीजों को कैसे हैंडल किया जाता है या चेक किया जाता है, क्योंकि मौतों का भी आंकड़ा छः का है इस अस्पताल का।
हाँ, मैं भेजता हूँ, एक इमरजेंसी पेशेंट है मेरा थोड़ा।
तो ये कहीं ना कहीं प्रश्न चिन्ह सा लगा हुआ है। अब इस और मनपा प्रशासन, पुलिस प्रशासन या आईएमए या और भी जो मेडिकल के संगठन है इसके ऊपर में क्या स्टैंड लेती है ये देखना बाकी है। डॉक्टर शंकर खोब्रागड़े के कार्यालय से, डॉक्टर शंकर खोब्रागड़े इनके क्लिनिक से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, INBCN news, nagpur.
महाराष्ट्र सरकार द्वारा संपूर्ण महाराष्ट्र पर अस्पताल संबंध में मरीजों की देखभाल और सुविधा के लिए the Bombay nursing home registration act का नियम बनाया गया है, जिसके आधार पर सभी अस्पताल नियमों के आधार रजिस्ट्रेशन और नवीनीकरण प्रक्रिया होती है, लेकिन उसका पालन नहीं किया जा रहा है। ऐसे में खोब्रागडे अस्पताल के ऊपर लापरवाही किए जाने पर उन पर सख्त कार्रवाई हो और उनका पूरा रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो और सरकार तथा मनपा प्रशासन ऐसे गैर जिम्मेदाराना कामकाज करने वाले डॉक्टर शंकर खोब्रागडे इनके अस्पताल को ताला लगाया जाए। ऐसी जानकारी देते हुए अधिवक्ता आकाश सपेलकर इन्होंने हमारे संवाददाता संजय मीरे इन्हें जानकारी दी। डॉक्टर शंकर खोब्रागडे इनकी बात सुनने के बाद आकाश सपेलकर इनकी भी बात सुनी। पेश है ये बातचीत।
शहर के डॉक्टर शंकर खोब्रागड़े, इनसे हमने बात की, उनके पास रजिस्ट्रेशन नहीं था जिसके चलते उन्होंने इलाज किया और तकरीबन छः लोगों की मौतें उस दस माह में हुई है। आखिरकार ये क्या है पूरा माजरा, ये जानने के लिए जो अप्लीकांट है उनके पास हम आए हुए हैं, उन्हीं से बात करते हैं। आ, आकाश, ये बताइए कि जिस तरह से आ, आपने जो आरोप वो डॉक्टर शंकर खोब्रागड़े इनके ऊपर में जो लगाए हैं उसमें कितना तथ्य है?
देखिए, ये आरोप को सत्य करने के लिए ही मैंने ये सब चीज़ें जो कंप्लेंट की है डीसीपी महानगर डीसीपी और महानगर पालिका में। स्थिति ये है कि हर महाराष्ट्र सरकार में हर अस्पताल को हर अस्पताल को एक नियम के बॉम्बे नर्सिंग होम एक्ट के थ्रू एक नियम के थ्रू रजिस्ट्रेशन करना होता है। हर तीन साल में अस्पताल महानगर पालिका की जो गाइडलाइन है वो गाइडलाइन को फॉलो करके रजिस्ट्रेशन करता है। अब ये रजिस्ट्रेशन के दौरान इनको कुछ डॉक्यूमेंट जमा करने होते हैं महानगर पालिका में, मतलब पेशेंट की सुविधा को लेकर, मतलब फायर सेफ्टी, एमपीसी, महाराष्ट्र प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड और बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं, एमआरटीपी, इस संबंध में ये डॉक्यूमेंट जमा करने होते हैं। इसके संबंध में फिर इससे रिलेटेड महानगर पालिका उनको बॉम्बे नर्सिंग होम एक्ट का लाइसेंस देती है। हर तीन साल में ऐसा होता है। अब 2019 में मैं ये बहुत सारे nagpur में लगभग साढ़े चार सौ, साढ़े तीन सौ अस्पताल है जो इस नियम के थ्रू अपना रजिस्ट्रेशन करते हैं।
इस रजिस्ट्रेशन के समय में मैंने महानगर पालिका में इसमें कंप्लेंट रेस की कि आपने ये रजिस्ट्रेशन में बहुत सारी धांधली हुई है। धांधली कैसे धांधली? धांधली ऐसी धांधली कि यदि रजिस्ट्रेशन के लिए जो डॉक्यूमेंट जमा करने होते हैं, बिना डॉक्यूमेंट जमा करने के कारण भी अस्पताल का रजिस्ट्रेशन हो गया। इस संबंध में मैंने उस समय के अभिजीत बंगर साहब, फिर तुकाराम मुंडे साहब उसके बाद में भी है, इनको कई कंप्लेंट दर्ज की। इस कंप्लेंट के आधार पर 2019 में ऐसे कुछ nagpur महानगर पालिका के ऐसे 34 हॉस्पिटल के रजिस्ट्रेशन को लंबित किया गया क्योंकि उनके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं थे जो बॉम्बे नर्सिंग होम एक्ट बोलता है। यह बात है मार्च और फर, मार्च फरवरी 2019 की। इसी बीच में खोब्रागडे हॉस्पिटल भी उनमें से एक था जिस अस्पताल इस बीच में खोब्रागडे अस्पताल भी उनमें से एक था जो अस्पताल का लाइसेंस बॉम्बे महानगर पालिका ने लंबित किया मार्च और मार्च अप्रैल 2019 के दौरान। अब स्थिति कैसी है कि बॉम्बे नर्सिंग होम एक्ट ये बोलता है, ये मैं आपको जो चीज़ मैं बात बोल रहा हूँ ये आपको दिखा भी देता हूँ। बॉम्बे नर्सिंग होम एक्ट ये बोलता है कि कोई भी डॉक्टर बिना रजिस्ट्रेशन के, बिना रजिस्ट्रेशन के, बिना बिना रजिस्ट्रेशन के अस्पताल नहीं चला सकता। अब यदि 2019 मार्च और अप्रैल के बीच में इनका अस्पताल का रजिस्ट्रेशन यदि लंबित है, यदि डिपार्टमेंट ने इनका रोक के रखा है, तो इसका मतलब बिना अस्पताल के पास लाइसेंस नहीं है, और अस्पताल के पास लाइसेंस नहीं है तो ये अस्पताल कोई भी तरीके से खुला नहीं हो सकता। ये कानून बोलता है, ये मैं नहीं बोलता, ये कानून बोलता है। पर फिर भी मैंने देखा, फिर मैंने देखा कि डॉक्टर शंकर खोब्रागडे ने ये इनका रजिस्ट्रेशन 12 फरवरी 2020 को जो महानगर पालिका के स्वास्थ्य अधिकारी ने वो डॉक्यूमेंटेशन पूरा होने के कारण या नहीं पूरा होने के कारण वो व्यवस्था अलग है, वो रजिस्ट्रेशन उनको दिया। मतलब इनके जो 10 महीने की कालावधि में इनके पास में कोई भी तरीके का रजिस्ट्रेशन नहीं था, 10 महीने यार कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं था। मैंने महानगर पालिका से एक डिपार्टमेंट के थ्रू इंक्वायरी से पूछा कि 10 महीने के कालावधि में इनके अस्पताल में कितने लोगों की मृत्यु हुई, तो महानगर पालिका ने ही मुझे जानकारी दी कि 10 महीने के कालावधि में इनके पास 6 लोगों की मृत्यु हुई। अब सवाल ये उठता है कि यदि डॉक्टर शंकर खोब्रागडे एमडी है और शायद 12-15 मतलब 25 सालों से मैं जो देख रहा हूँ, 25 साल से अस्पताल व्यवसाय में, तो इनको ये पता है कि बिना रजिस्ट्रेशन के अस्पताल नहीं चलाया जा सकता, फिर भी इन्होंने पेशेंट को एडमिट कैसे किया और इतने साक्षर सक्षम डॉक्टर होने के बावजूद भी इनके अस्पताल में 6 लोगों की मृत्यु सिर्फ पैसों के लालच में हो गई। मुझे ऐसा लगता है कि अनपढ़ आदमी यदि गलती करे, जिसे पता नहीं था कि भाई लाइसेंस नहीं है तो हम खोल नहीं सकते, पर लाइसेंस इनको पता था कि मेरा लाइसेंस लंबित है महानगर पालिका में, फिर भी लाइसेंस बिना लाइसेंस के अस्पताल खोला और पैसों के लालच में 6 लोगों की मृत्यु हो गई। इस संबंध में मैंने डीसीपी जोन पुलिस डिपार्टमेंट को इन डॉक्टर शंकर खोब्रागडे के खिलाफ मृत्यु कारित करने के मामले में कंप्लेंट दाखिल करी है। और मुंडे साहब को भी इस विषय में मैंने लिखा है कि मुंडे साहब, ऐसा अस्पताल जिस अस्पताल ने बिना लाइसेंस के दस महीने अस्पताल चलाया और वहाँ पे छः लोगों की मृत्यु हुई। इस अस्पताल का आप रजिस्ट्रेशन कैंसिल करें।
लेकिन एक बात बताइए आकाश जी, जैसे आपने कहा, लेकिन ये तो उनको प्रिविलेज मिला था, तो प्रिविलेज मिलना क्या कोई गलत बात है क्या?
देखिए, प्रिविलेज कानून तोड़ के प्रिविलेज को भी होता नहीं है। यदि प्रिविलेज मिला है तो स्वास्थ्य अधिकारी जो योगेंद्र सवई साहब फिलहाल है, तो योगेंद्र सवई साहब इस बात का जवाब देंगे कि प्रिविलेज कैसा, कानून तोड़ के कोई प्रिविलेज नहीं होता। साफ सुथरा कानून में लिखा है कि जिस अस्पताल के पास रजिस्ट्रेशन नहीं है उस अस्पताल को उस वो डॉक्टर अस्पताल नहीं खोल सकता। तो प्रिविलेज किस बात का? 2019 में इनका लाइसेंस निरस्त हुआ, 2 फरवरी 2020 को ये चालू हुआ, तो निरस्त मतलब प्रिविलेज किस बात का? अब जो भी प्रिविलेज वो बोल रहा है उस प्रिविलेज का वो डॉक्यूमेंट दिखाए कि भाई यदि आपको 10 महीने का प्रिविलेज दिया हुआ है, मैं कानूनी आधार पर मैंने आपको ये बात बता चुका हूँ कि इनके पास दो बारह दो दो हज़ार बीस को रजिस्ट्रेशन का साइन हुआ, पर ये नौ दस महीनों के बीच में इनके पास में कोई रजिस्ट्रेशन नहीं था और प्रिविलेज दिखा तो प्रिविलेज के कागज़ दिखाए, पर ये बिना प्रिविलेज के हम लोगों को धोखा बनाकर ये छः लोगों की मृत्यु होती, तो इसके सभी तरीके से डॉक्टर शंकर खोब्रागडे इसके लिए जिम्मेदार है।
लेकिन सर, उनका ऐसा मानना है कि जिस तरह से उनके ऊपर में जो आरोप जो आपने जो लगाया है वो कहीं ना कहीं एक बदनामी करने के लिए या उनको इस बात को लेके कटघरे में खड़े करने के लिए आपने की गई है, ऐसा उनका मानना है। इसके ऊपर मैं क्या कहना चाहोगे?
देखिए, यदि आप छः लोगों को मारोगे तो बदनामी तो होंगी ना। यदि आपके अस्पताल में आपकी गलती के कारण बिना लाइसेंस के कारण छः लोग मरते हैं तो बदनामी तो होंगी ना। अब यदि बदनामी का डर नहीं होता तो शायद वो अपने नियम में काम करते हैं, पर उनको लगता है कि वो उनका कानून, वो जो कानून की बात करते हो, जो कानून को मानते हो, कानून सर्वोपरि है, इसलिए वो सरकार को धोखा देने का काम करते हैं। पर यदि मैंने अपराध किया है तो बदनामी के लिए आपको भी तैयार रहना पड़ेगा।
लेकिन हरासमेंट का उन्होंने बात कही है, ये का, ये कहाँ का कानून है हरास?
हरासमेंट की जो बात आपने निकाली संजय जी, आप बहुत अच्छे विषय में बहुत अच्छी बात कर रहे हैं आप। देखिए, यदि हरासमेंट होता तो मैं डीसीपी जोन में कंप्लेंट और महानगर पालिका को मैं कंप्लेंट नहीं लिखता। मैं चाहता हूँ कि सरकार मतलब महानगर पालिका और डीसीपी जोन पुलिस विभाग करे और ऐसे जो डॉक्टर जो अपने फ़ायदे के लिए छः लोगों को मार रहे हैं उन लोगों के खिलाफ आईपीसी सेक्शन और महानगर पालिका के नियम के अनुसार उनको सजा दे।
तो आप थे आकाश सपेलकर, जिन्होंने बात करते हुए ये कहा कि डॉक्टर शंकर खोब्रागडे इनके ऊपर में जो लगाए गए जो आरोप है वे पूरी तरह से तथ्य है, तथ्य उसमें सच्चाई ये है कि वो सही मायने में इस प्रकार के कामकाज हुए हैं बिना परमिशन के। उन्होंने जो दस माह का जो कामकाज किया जिसके अंदर छः मौतें जो हुई है, ये एकदम सही और दुरुस्त बात है और कोई भी हरासमेंट का कोई काम नहीं है या किसी को बदनाम करने का कोई षड्यंत्र नहीं है।
बशर्ते ये जो कामकाज हुआ है इसके लिए मनपा प्रशासन हो, पुलिस प्रशासन हो या फिर आईपीसी की जो भी धारा है उसके तहत उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई करना चाहिए और उनका रजिस्ट्रेशन भी कैंसिल होना चाहिए। इस प्रकार की मांग इन्होंने की है। अब दर्शकों को देखना ये होगा कि इस केस में अगला मोड़ क्या होगा, हम सबको इस बात का इंतज़ार रहेगा। कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, INBCN news, nagpur.